स्टूडेंट, आज की क्लास में पढ़ेंगे विभिन्न रोगियों के लिए आहार। पहला जो रोग है वो मोती झरा अथवा मियादी बुखार में क्या करना चाहिए? वसा रहित परंतु अतिरिक्त प्रोटीन युक्त हल्का सुपाच्य आहार जैसे अंडा, दूध, फलों का रस, सब्जियों का सूप, चावल का पानी, खिचड़ी, दलिया, ये सब देना चाहिए। मलेरिया बुखार में हल्का व सुपाच्य भोजन, दूध, दलिया, खिचड़ी, साबूदाना, फलों का रस ये देना चाहिए। अतिसार, पेचिस, गैस्ट्रोएंटराइटिस यानी पेट का रोग में प्रायः तरल भोजन, फटे दूध का पानी, जौ, चावल का पानी, सब्जियों का सूप और खिचड़ी देना चाहिए। लू लगने में हमें अतिरिक्त कैलोरी युक्त तरल भोज्य पदार्थ, विशेष रूप से कच्चा आम का पन्ना देना चाहिए। क्षय रोग अगर हो जाता है तो अतिरिक्त प्रोटीन और कार्बोज कार्बोज युक्त भोज्य पदार्थ जिसमें विटामिन व खनिज लवण पर्याप्त मात्रा में हो, ऐसे जैसे दूध, अंडा, हरी सब्जी, खिचड़ी, ये सब देना चाहिए। देखिए, हैजा रोग हो जाता है, वो भोजन और जल के संक्रमण से फैलने वाला रोग है। इसके लक्षण क्या है? अचानक गंभीर रूप से दस्त लग जाते हैं, मल का रंग चावल जैसा पानी जैसा हो जाता है, चावल के पानी जैसा होता है, उल्टियाँ होने लगती हैं, पैरों में ऐंठन होने लगती है, रोगी को प्यास बहुत लगती है। इसकी अवधि क्या है? तो इसकी अवधि एक से पाँच दिन। इस रोग का प्रबंधन, पानी की कमी, रोगों, रोगी को पुनः जलीकरण घोल पिलाए, उसे उबला पानी, ताज़ा सुपाच्य भोजन दे। टाइफाइड भोजन और जल के माध्यम से फैलने वाला, तेज सिर दर्द, नब्ज की मंद गति के साथ ज्वर, जीभ सूखती है और उस पर सफ़ेद पदार्थ जमने लगता है। अवधि चौदह से इक्कीस दिन। ब्लड कल्चर व अन्य जांच करवाई जानी चाहिए। रोगी को चिकित्सक द्वारा लिखी दवाई दे। हेपेटाइटिस भोजन व जल द्वारा फैलने वाला भोजन है। ज्वर, गाढ़ा पीला मूत्र, आंखों में पीलापन, शरीर में समान पीलापन, भूख न लगना, असमान रूप से बेचैनी होना। इसकी अवधि बीस से पैंतीस दिन है। इसमें कार्बोहाइड्रेट प्रचुर आहार दे। रोगी को बुखार रहने तक तथा भूख समान होने तक बिस्तर पर आराम करने दें। इन्फ्लुएंजा ये वायु के माध्यम से फैलता है। इसमें ज्वर होता है, सर्दी जुकाम, छींक आना इसमें होता है, सिर दर्द, बदन दर्द होता है, जी मचली आता है। इसका अवधि एक से तीन दिन। दवाइयों से ज्वर को नियंत्रित करें और भाप लेकर जुकाम को नियंत्रित करें।
चूँकि इसका उपचार लंबा है, इसलिए निरंतर चिकित्सक की निगरानी आवश्यक है। तपेदिक यानी टीबी वायु के माध्यम से फैलता है। निरंतर लंबे समय तक खांसी, वजन में कमी, भूख न लगना, अत्यधिक कमजोरी, नब्ज को की नब्ज की तेज गति, सीने में दर्द, सांस में दुर्गंध होती है। अवधि इसकी चार से छः दिन है। वातावरण को स्वच्छ बनाए रखें, कैल्शियम से प्रचुर प्रचुर संतुलित आहार लें, निरंतर एक वर्ष के लिए सही उपचार कराएं। मलेरिया मच्छर द्वारा काटने वाला ज्वर, बारी बारी से ठंड लगना, पसीना आना, सिर दर्द, बदन दर्द, जी मची आना, उल्टी आना, दस से चौदह दिन इसकी अवधि है। मलेरिया की पुष्टि इसके लिए रक्त की जांच कराएं, चिकित्सक द्वारा दी गई दवाइयाँ लें। टिटनस, घाव पर धूल लगना, जंग लगी वस्तु से संक्रमण, इसमें बेचैनी, सिर दर्द, ज्वर, गर्दन में अकड़न आना, चबाने निगलने में परेशानी होना, जबड़े मुंह की मांसपेशियों में खिंचाव, पीठ का धनुष आकार में मुड़ जाना, तेज दर्द होता है। चार से दो सप्ताह इसका अवधि है। जीभ को कटने से बचाने के लिए दांतों के बीच रुई का गोला बना के रखें, स्वच्छता बनाए रखें, सभी चोटों को अच्छी तरह साफ कर ले। काली खांसी वायु द्वारा फैलता है। श्लेष्मा झिल्ली में जलन व सूजन, गहरी आवाज़ के साथ लगातार खांसी आना, सात से बारह दिन इसका समय है। रोगी को एक सप्ताह के लिए पूर्णतः अलग स्थान पर रखें, उसे हवादार कक्ष में रखें। तो ये थी आज की क्लास, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद।